आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Why are males said to be heterogametic? पूछा गया है मेल को heterogametic क्यों कहा जाता है। तो अगर हम लोग ह्यूमन males का बात करें और बाकी males का भी बात करें तो males जो है इनमें 22 पेयर्स ऑटोसोम का रहता है, 22 पेयर ऑफ ऑटोसोम, और एक पेयर रहता है जो कि सेक्स क्रोमोसोम होता है। और सेक्स क्रोमोसोम को अगर हम लोग ध्यान से देखें तो मेल का क्या होता है, मेल का सेक्स क्रोमोसोम होता है एक्स और वाई, और एक्स का जो स्ट्रैंड होता है वो लार्ज होता है, लेकिन वाई जो होता है वो छोटा या फिर बेंडेड स्ट्रक्चर में रहता है, और इसी वजह से हेटेरोजाइगस कहा जाता है या फिर heterogametic कहा जाता है किसको, मेल को। और उसी जगह अगर हम लोग फीमेल का कंपेयर करें तो फीमेल में क्या होता है, 22 पेयर ऑफ ऑटोसोम तो रहता ही है, और साथ में एक पेयर सेक्स क्रोमोसोम रहता है, जहाँ पे कैसा रहता है तो इनका रहता है दोनों एक्स, यानी इनका जो स्ट्रक्चर रहता है आर्म क्रोमोसोम का वो दोनों ही बराबर रहते हैं इस तरह से, लार्ज आर्म्स। लेकिन जो वाई का आर्म होता है वो एकदम से छोटा हो जाता है, और इसी वजह से ये क्या स्ट्रक्चर बनाते हैं, heterogametic स्ट्रक्चर। तो इसी वजह से males जो है वो heterogametic कहे, कहे, कहे जाते हैं, लेकिन फीमेल्स जो है वो होमोगैमेटिक के नाम से जाने जाते हैं।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।